नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। सुबह खाली पेट अपने घर पर इसको बनाकर पी लो, नस नस की ब्लॉकेज और गैस को ये बाहर निकाल देगा। आपके शरीर में खून की कमी दूर होगी और कैल्शियम की कमी भी आपके दूर होगी, जिससे कि आपको जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। आपकी हड्डियां वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी। दोस्तों, आपका मोटापा मक्खन की तरह पिघला देगा ये। कोलेस्ट्रोल को दूर करेगा, बुरा कोलेस्ट्रोल आपसे दूर रहेगा। डाइबिटीज आपकी कंट्रोल में बनी रहेगी। आप पेट के रोगों से बचे रहेंगे। कब्ज, गैस और एसिडिटी की समस्या आपको नहीं होगी। पेट की गर्मी शांत हो जाएगी। यदि पेट की गर्मी के कारण आपको तलवों में जलन की समस्या है तो आपकी वो भी दूर हो जाएगी। आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने में भी यह नुस्खा बेहद अधिक कारगर है। यूरिन इन्फेक्शन को दूर करता है। ऐसा है ये चमत्कारी नुस्खा। और दोस्तों, आप इस नुस्खे को अपने घर पर ही बना सकते हैं और इस नुस्खे को बनाने के लिए जो भी जरूरी सामान चाहिए वह आपको अपने घर पर ही मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको बताते हैं इस नुस्खे के बारे में, जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर को निरोगी बना सकते हैं, अपने चेहरे पर नया ग्लो ला सकते हैं। क्योंकि हमारे चेहरे पर झुर्रियां आने का सबसे बड़ा और मुख्य कारण होता है खून की गंदगी। ये खून की कमी को भी दूर करेगा, खून की गंदगी को भी साफ करेगा, खून को पतला करेगा, जिससे आपके चेहरे पर नया ग्लो आएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा। और दूसरा, आप कोलेस्ट्रोल की समस्या से बचे रहेंगे। आपके हाई बी पी को नॉर्मल करने का काम करेगा। कोलेस्ट्रोल यदि आपका सही होगा तो आप heart attack, हार्ट ब्लॉकेज जैसी समस्याओं से बचे रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं इस नुस्खे के बारे में। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए जो आपको सबसे पहली सामग्री चाहिए वह चाहिए दोस्तों पुदीना। आपने लेना है एक मुट्ठी पुदीना, जैसे कि ये मैंने लिया। दोस्तों, पुदीना हमारे शरीर को ठंडक देने का काम करता है और पेट के रोगों के लिए तो एक काल की तरह काम करता है। यूरिन इन्फेक्शन को दूर करता है और हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करता है। आपने लेना है एक मुट्ठी पुदीना और इसको आपने धोकर साफ कर लेना है, जैसे कि ये मैं कर रहा हूँ। आपने भी ऐसे ही करना है। और जो दूसरी इसके लिए सामग्री चाहिए आपको वो लेनी है दोस्तों आपने एक नींबू। दोस्तों, नींबू हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। चाहे हमारे शरीर के टॉक्सिन्स को हमारे शरीर से बाहर निकालना हो, हमारे शरीर में विटामिन सी को अधिक करना हो, जिससे कि हम बहुत सारी बीमारियों से बचे रहें। दोस्तों, हमारे शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाना हो, मोटापे को कंट्रोल करना हो, डाइबिटीज जैसी बीमारियों को कंट्रोल करने में भी नींबू बहुत अधिक सहायक है। हमें पेट के रोगों से बचा कर रखता है। और गर्मियों में तो हमें यदि पेट की गर्मी का समाधान करना है तो हमें इस नींबू का सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों आपने लेना है एक नींबू और इस नींबू को भी आपने धोकर साफ कर लेना है, जैसे कि ये मैं कर रहा हूँ। अब जो अगली सामग्री आई दोस्तों, वह लेना है आपने एक इंच अदरक। और दोस्तों अदरक की यदि मैं बात करूं, यदि आप अदरक का सेवन सही तरीके से करते हैं तो दोस्तों अदरक आपके शरीर की सौ से अधिक बीमारियों का काल है, सौ से अधिक बीमारियों को ठीक कर देगा। और दोस्तों ये नुस्खा, जिस नुस्खे को हम आपको बनाकर दिखाएंगे, ये नुस्खा भी आपके शरीर की बहत्तर बीमारियों के लिए एक रामबाण औषधि की तरह काम करता है। बहत्तर बीमारियों को जड़ से खत्म करता है ये नुस्खा। दोस्तों आपने लेना है एक इंच अदरक, आपने इसको भी छीलकर साफ कर लेना है। अदरक का प्रयोग आप डाइबिटीज को कंट्रोल करने के लिए, खून को पतला करने के लिए, हार्ट ब्लॉकेज, कोलेस्ट्रोल लेवल को कंट्रोल करने के लिए, हाई बीपी की समस्या से राहत पाने के लिए, इसके अलावा भी शरीर की बहुत सारी बीमारियों के लिए कर सकते हैं। दोस्तों ये तीन सामग्री आपने लेनी है। अब आपने क्या करना है, पुदीनों को काट लेना है बारीक, आपने नींबू को भी टुकड़ों में काट लेना है और अदरक को भी टुकड़ों में काट लेना है। अब दोस्तों आपने क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है और इस एक गिलास पानी में इन सभी सामग्री को डाल देना है। दोस्तों अब आपने इसमें पानी में डालना है एक चम्मच सौंफ। दोस्तों सौंफ की तासीर ठंडी होती है, जो हमारे शरीर को ठंडक देने का काम करती है। इसके साथ ही ये हमारी आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करती है, khoon ki kami का इलाज करती है, खून को साफ करने में मदद करती है, पेट के रोगों को शांत करती है, कैल्शियम की कमी को दूर करती है, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करती है, मोटापे के लिए भी काल की तरह काम करती है, हमें पेट के रोगों से बचा कर रखती है। थायराइड के मरीजों के लिए भी ये बहुत अधिक कारगर है। तलवों में जलन की समस्या को दूर करते हैं क्योंकि ये हमारी पेट की गर्मी को शांत करती है। दोस्तों ये लेनी है आपने, और ये आपकी नसों की गैस को भी बाहर निकालने का काम करती है सौंफ। तो दोस्तों ये लेनी है सौंफ आपने एक चम्मच। अब दोस्तों आपने इन सभी सामग्री को अच्छी तरह से इस गिलास में मिक्स कर देना है, जैसे कि ये मैं कर रहा हूँ। अब आपने इस पूरे गिलास को ऐसे ही इस पानी के साथ रात भर के लिए ढककर रख देना है, जैसे कि ये मैंने ढककर रख दिया, आपने भी ऐसे ही रख देना है। अब दोस्तों सुबह खाली पेट आपने क्या करना है, जो इस गिलास के अंदर जो हमने सामान डाला था, पुदीना डाला था, नींबू डाला था, सौंफ डाली थी दोस्तों, अदरक डाला था, उसका अर्क इस पानी में आ जाएगा। अब आपने उस सामान को इससे बाहर निकाल देना है और इसको छान कर इसका सेवन कर लेना है। दोस्तों आप बिना छाने भी थोड़ी सी यानी कि अगर सौंफ वगैरह इसमें रह जाए, थोड़ा सा पुदीना डालकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। इसका टेस्ट भी मस्त आएगा और आपके शरीर की अंदर से पूरी सफाई कर देगा, टॉक्सिन्स को बाहर निकाल देगा, आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करेगा। इसका सेवन करना है दोस्तों आपने सुबह खाली पेट। अब आप कहेंगे कि ये जो मेरा मटेरियल बचा इसका मैं क्या करूं? दोस्तों आपने क्या करना है, आपने इसी मटेरियल को दोबारा से एक गिलास पानी में भिगोकर रखा रहने देना है। आपने जो ये सुबह पानी लिया था, आप इसमें नींबू ये जो आपने काट कर, कर डाले थे, आप इनको निचोड़ सकते हैं और दोबारा से इन नींबू को भी उसी पानी के साथ एक गिलास पानी के साथ डिबोकर रख दीजिए आप शाम के लिए। ये पानी तो आपने लेना है सुबह खाली पेट, और जो आपने दोबारा इनको एक गिलास में डालकर रखा एक गिलास पानी में, आपने उसको ऐसे ही, जैसे हमने सुबह का नुस्खा आपको बताया, आपने ऐसे ही ये नुस्खा पाँच से छः बजे के आसपास लेना है। दोस्तों, आप एक दिन में दो बार इस नुस्खे का सेवन कीजिए और आपको चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देंगे। आपके शरीर के टॉक्सिन्स दूर हो जाएंगे और आपकी बीमारियों में भी आपको फर्क दिखाई देगा। आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा। दोस्तों, यदि आप कुछ दिन लगातार इस नुस्खे का सेवन करेंगे तो आपको चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देंगे। आपका जो हाई बी पी की समस्या है, ब्लड प्रेशर की आपको समस्या है, वो नॉर्मल बना रहेगा। शरीर के टॉक्सिन्स बाहर निकल जाएंगे, पेट की गर्मी शांत रहेगी, आप पेट के रोगों, कब्ज, गैस और एसिडिटी से बचे रहेंगे। आपका शुगर लेवल कंट्रोल में बना रहेगा। न सिर्फ आपका शुगर लेवल कंट्रोल में होगा, बल्कि आप इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से भी बचे रहेंगे। जिद्दी मोटापे को भी कम करने का ये काम करती है। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाएं, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाएं और अपने शरीर को निरोगी बनाएं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी Subscribe कर लीजिए, ताकि आप हमारे चैनल पर आने वाली वीडियो को देख सकें, जिससे कि आप अपने घर पर ही नुस्खा बनाकर बीमारियों का इलाज कर सकें। धन्यवाद दोस्तों।